हाई फ्रेंट्स आज मैं आप लोगों के साथ रक्षबंधन स्पेशल में ब्रेट से लड्डू बनाना बताऊंगी और यह लड्डू इतना यमी और टेश्टी लगता है कि मैं आपको बता नहीं सकती और जितना यह देखने में टेश्टी यeपनी यह खाने में भी उतना gary टेस्टी है और बनाना बहुत ही असान और बिल्कुल अलग तरीके से यह लडू में बनाई हूं और स्टफिंग है इसके अंदर तो चलिए देखते हैं किस तरह से लडू बनाई हूं लडू बनाने के लिए यहां पर मैं 12-13 ब्रेट के पिसस ली हूं और इसके कॉर्णर को न संदर में लिए बैलों और मेरे तरीके से इसे जरूर बनाया और यह बहुत टेस्टी लगती है बनने के ब्रेट को काफी अच्छे से मैं मैश कर दी हूँ और इसके अंदर तीन से चार बड़ी चमाच मैं घी आइट करूंगी आप बटर भी आइट कर सकते हैं हाफ पिंच यलो फूट कलर ले रही हूँ मैं आपके पास जो है आप उसे ले सकते हैं आप कैसर भी ले सकते हैं और यहाँ पर half छूटी चम्मच पानी में इसे add कर दी हूँ और इसे side में रख दूँगी और साथ में एक छूटी चम्मच में यहाँ पर क्योड़ा वाटर ले रही हूँ और घी को भी add कर दी हूँ और इसे में bread के उपर add कर दूँगी पैन को मैं गैस के उपर रख दी हूँ और इसे अच्छे से mix कर लूँगी और तीन से चार मिनट लगेगा इसे अच्छे से भूनने में जले ने इस बात का धियान रखना है low to medium flame पर इसे चलाते हुए अच्छे से में भून लेना है दो मिनट हो गया है इसे low to medium flame पर अच्छे से भूनते हुए आप देख सकते हैं कहीं से यह जला नहीं है तो इसी तरह से मैं चलाते हुए इसे भून लूँगी चार मिनट low to medium flame पर इसे भूनते हुए हो गया है अब इसके अंदर मैं एक कर सुगर सिरप अट करूँगी और पटल वाली मिठाई जिस तरह मैं बनाई हूँ सुगर सिरप के साथ तो इसकी वीडियो अपलोड है आप देख सकते हैं सुगर सिरप मैंने कैसा त्यार किया है उसका लिंग में शेयर कर दूँगी और इसके अंदर मैं एक कर दूँगी यहाँ पर मैं वही चासनी यूज कर रही हूँ जिसमें मैं पटल की मिठाई बनाई थी तो आप उसे बहुत सारे डिसस बना सकते हैं तो इसमें मैं एट कर दी हूँ और जारा नहीं एट करना है नहीं तो लेडू नहीं बनेगी और यह काफी गिला हो जाएगा तो इसके अंदर मैं और हाप कप एट करूँगी और इससे अच्छे से मिक्स कर दूँगी तो आप सुगर सिरफ किस तरह बना सकते हैं इसकी वीडियो अपलोड है पटल वाली मिठाई को आप देख सकते हैं तो मैं इसे अच्छे से मिक्स कर दूँगी एक साथ हमें एक कप एट नहीं करना है हाफ कप मैं एट करूँगी और इसे मिक्स कर लूँगी अच्छे से मिक्स हो गया है इसे हाई फ्लेम पर मैं अच्छे से भून लूँगी तो यहाँ आप देख सकती है यह बनने लगा है और बिल्कुल तयार है इसे में निकाल लूँगी फ्लेम को हमें अफ कर दूँगी देड कप नारियल पॉडर, हाफ कप मिल्क पॉडर और एक बड़ी चमज, सुगर सिरप और एक छोटी चमज बटर एट की हूँ और इसे अच्छे से मिक्स कर दी हूँ और स्टफिंग तयार है आप इसका स्टफिंग पटल वाले मिठाई में भी देख सकते हैं बिल्कुल वही स्टफिंग है और यहाँ तीन बड़ी चमज, मिक्स ड्राइफ फूट्स ली हूँ आप कोई भी ड्राइफ फूट्स अपने पसंद कर ले सकते हैं और इसे मैं यहाँ पर बारिक काट दी हूँ और इसे अच्छे से मिक्स कर दूँगी बहुत इजी है इसके स्टफिंग को बनाना तो आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं तो रक्षबंदन पर मेरे तरीके से इस विट्स को ज़रू ट्राइए करें लड्डू की कोटिंग के लिए यहाँ पर मैं एक कप नारियल पॉडर ले रही हूँ यह मोटा है बारिक भी ले सकते हैं तो सबसे पहले इसे मैं जरा सा थंडा कर लूँगी नॉर्मल गर्म होना चाहिए उसके बाद लड्डू बनाना शुरू करेंगी यह गुनगुना थ रही हूँ उतने बड़े साइस का यहाँ पर लड्ऻू बनाएंगे तो मैं जर्ला बड़े साइस का बना रही हूं और इसको इस तरह से डीब न बनखर कर देंगे। बहुत इसी तरीके से बनाना बता रही हूँ, तो जितना कम यह जादा आप अपने हिसाब से एट करें, उसके बाद इसे घुमाते हुए, चारो तरफ से बन कर देंगे, बहुत इसी यह बनाना, तो यहां देखें लड़ू तेयार है, इसी तरीके से जो भी बचा है, बना ले मेरी हूँ, तो आप मेरे तरीके से जरूर बनाएं, डीप करने के बाद इसके अंदर स्टरफिंग को डालेंगे, और डालने के बाद इसे अच्छे सो घुमाकर कवर कर देंगे, जब आप इसे कट करेंगे, तो काफी अच्छा सेब दीखेगा, कोई नहीं कहेगा, कि आपन इसे तरीके से बना लेंगे, तो सारा लड़ू बनकर तयार है, अब इसे हम नाजिल पादर से कोट करेंगे, मैं हाँ पर इलाइशी पादर नहीं आट की हूँ, क्योंकि मैं इसके अंदर क्योडा वाटर एट की हूँ, आप इलाइशी पादर भी आट कर सकते हैं, और से काफी अच्छा इसका फ्लेवर आता है, जो भी लड़ू बचा है नारिल पादर में इसी तरीके से मैं कोट कर लूँगी, सारे लडू को मैं अच्छे से कोट कर दी हूँ अब इसके उपर मैं चांदी के तबक को लगा दूँगी काफी अच्छा लुग आएगा इससे और बहुत अच्छे लगती है इससे मिठाई तो कोई नहीं कहेगा कि इसे आपने घर पर त्यार किया है तो मेरे तरीके से जरूर ट्राइ करें इस रक्षा बंदन पर या किसी भी मौके पर तो तबक लगाने से पहले आप उसके चोटे-चोटे टुकड़े कर ले उसके बाद इससे लडू पर एट करें बहुत एजी तरीके से आप इसके उपर लगा सकते हैं तो जो भी बचा है उसे मैं लगा लूँगी तो फाइनली यहां स्टरफिंग वाला बेड लडू बनकर तयार है इसके अच्छे लूप के लिए यहां पर मैं औरेंज फूट कलर इसके उपर एट कर दूँगी और जब आप इसे काटे तो जरा सा उसके उपर भी एट कर दें मैं आपको एक काट कर भी दिखलाऊंगी को काने में भी उतना ही अच्छा और टेस्टी है तो मैं यहां पर आपको एक काट कर भी दिखलाऊंगी तो आप इसे जरूर ट्राई करें जब आप इसे काटेंगे तो बहुत अच्छा सा इसका लुक दिखेगा और जब आप इसके काट कर इसे सर्फ करें तो इसके पर जरू लेगी तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए कमेंट स्वक में जाकर कमेंट कीजिए सब्सक्राइब करना प्लीज मत बूलिएगा अलाह अफेज